वीवो की एक्स सीरीज़ अपने innovative camera technology, amazing display, ज़बरदस्त परफॉर्मेंस और ब्यूटीफुल डिज़ाइंस के लिए जानी जाती है और अपनी इसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए वीवो इंडिया में लेकर आ रहा है वीवो की x70 series, जिसमें आपको तीन नए फ़ोन्स देखने को मिलेंगे, vivo X70, X70 Pro और X70 Pro Plus। इनमें जो हाईएस्ट वेरिएंट है वो होगा vivo X70 Pro Plus। इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि vivo X70 Pro Plus के क्या कुछ स्पेसिफिकेशंस आपको देखने को मिल सकते हैं, किस प्राइस पॉइंट पे लॉन्च हो सकता है और कैसा रहने वाला है phone. Hello guys, this is Rachna, welcome to my channel techshower। तो सब कुछ जानने के लिए watch the video till the end. इस फ़ोन में आपको डिस्प्ले जो है कर्व देखने को मिलेगा, 6.7 इंचेस का सुपर एमोलेड E4 display होने वाला है, यानी कि डिस्प्ले काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिलेगा आपको यहाँ पर। और जो है कलर को मेंटेन करने के लिए पिक्सल शिफ्ट टेक्नोलॉजी का यूज़ भी वीवो इसमें करने वाला है। तो जो डिस्प्ले मिलेगा आपको उसमें आपको 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट और बेजल्स वगैरह काफ़ी थिन होंगे इस फ़ोन के। तो डिस्प्ले जो है वो हमेशा की तरह ही जैसे एक्स सीरीज़ में होता है, काफ़ी ज़बरदस्त डिस्प्ले आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब बात कर लेते हैं इसके कैमरा की। तो क्योंकि एक कैमरा सेंट्रिक फ़ोन है तो कैमरा काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है। बैक पे आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा और वीवो की जो एक्स सीरीज़ है उसका जो स्पेशल चीज़ है वो है जिम्बल कैमरा, जो कि अभी किसी और स्मार्टफोन में हमें देखने को नहीं मिला है। ये रिलेटेड होता है आपके हाथ की मूवमेंट्स के कारण, क्योंकि जब हम लोग शूट करते हैं तो हैंड्स की मूवमेंट के कारण वीडियोस जो हैं वो शेकी हो जाते हैं, लेकिन इसमें हार्ड लेवल हार्डवेयर लेवल पर ही इस तरीके से एडजस्ट हो जाता है कैमरा कि वो सारे मूवमेंट्स कंपनसेट हो जाते हैं और जो है हमें एक स्टेबल वीडियो देखने को इसमें मिलता है। तो इसमें गिम्बल की जो है टेक्नोलॉजी को और ज़्यादा जो है एडवांस किया गया है। इसमें 3.0 जनरेशन इसमें देखने को मिलेगी, जबकि x60 series में आपको जिम्बल 2.0 जनरेशन देखने को मिला था। तो जो प्राइमरी कैमरा होगा इसमें वो 108 मेगापिक्सल का भी हो सकता है या फिर 50 मेगापिक्सल का हो सकता है। उसके बाद जो अल्ट्रा वाइड है वो आपको 48 मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा, जिसमें जिम्बल 3.0 आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद जो थर्ड कैमरा होगा वो टेली मैक्रो लेंस होगा और फोर्थ जो होगा वो मैक्रो लेंस होगा। तो कैमरा के जो स्पेसिफिकेशंस है वो काफ़ी ज़बरदस्त होंगे और इसमें आपको मतलब इतना अच्छा है इसका कैमरा कि आपको डीएसएलआर जो है कैरी करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी और एक यही फ़ोन जो है आपका डीएसएलआर का भी रिक्वायरमेंट पूरा कर देगा। फ्रंट पे आपको 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा और जो इसमें जो सैमसंग के सेंसर्स यूज़ किए गए हैं जो कि अभी लेटेस्ट सेंसर्स हैं HM3 sensors. फ़ोन का जो डिज़ाइन गूगल प्ले कंसोल पर लिस्ट हुआ है उसके अकॉर्डिंग इसमें एक सेकेंडरी स्क्रीन भी हो सकती है, जैसे कि मी 11 अल्ट्रा में आपको देखने को मिले, जिसमें कि बैक पे भी एक छोटी स्क्रीन होती है और आप उसकी हेल्प से आ, मतलब बैक कैमरा जो होता है, क्योंकि हर फ़ोन का अच्छा होता है, तो आप बैक कैमरा से भी सेल्फीज़ जो है वो क्लिक कर सकते हैं।
बात करते हैं इसके प्रोसेसर की, तो प्रोसेसर जो है इसमें आपको स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट या स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट प्लस जो स्नैपड्रैगन का अभी लेटेस्ट प्रोसेसर है वो देखने को मिल सकता है। एक चीज़ जो मैं आपको श्योरिटी से कह सकती हूँ, इसमें वीवो की ISP चिप देखने को मिलेगी, जो कि वीवो की अपनी बनाई हुई ISP चिप है, यानी कि इमेज सिग्नल प्रोसेसिंग यूनिट। अगर आपको नहीं पता है ISP क्या होता है, तो ISP जो है हमारा जो पूरा चिपसेट होता है उसका एक पार्ट होता है जिसका काम होता है इमेज की प्रोसेसिंग करना। जब हम फोटो क्लिक करते हैं तो उसके बाद प्रोसेसिंग होती है फ़ोन के अंदर इमेज की और फिर हमें फाइनल रिजल्ट देखने को मिलता है। तो ये जो ISP चिप होती है ये वीवो ने अपनी बनाकर इस फ़ोन में डाली है। तो देखते हैं कि उसकी वजह से कैमरा में हमें क्या-क्या नई चीज़ें देखने को मिलती है। बैटरी की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको 4500 mAh की battery with 66 watt fast charger देखने को मिल सकता है। इस फ़ोन में आपको ट्वेल्व जी बी की रैम और टू फिफ्टी सिक्स जी बी की इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल सकती है और ये फ़ोन जो है करीब 75,000 के आसपास इसकी प्राइसिंग जो है हो सकती है जब ये इंडियन मार्केट में आएगा। तो ये एक प्रीमियम सेगमेंट का फ़ोन होगा और डेफिनेटली हम आ, उसको कोशिश करेंगे जल्द से जल्द अनबॉक्सिंग लाने की, ताकि आपको आ, जो है रियल में पता चल सके कि क्या चीज़ है, कैसा है फ़ोन और किस टाइप की परफॉर्मेंस देने वाला है। बाकी इसमें जो GPU use किया गया है वो एड्रीनो 660 है, तो गेमिंग की परफॉर्मेंस भी आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छी देखने को मिलने वाली है। आपको फ़ोन के स्पेसिफिकेशंस कैसे लगे मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा और अगर मेरी दूसरी वीडियोस भी वॉच करना चाहते हैं तो मैंने चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहां जाकर मेरी दूसरी वीडियोस भी वॉच कर सकते हैं। और अगर मुझे instagram पर फॉलो करना चाहते हैं तो उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहां जाकर मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye, stay safe, stay connected.